नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। सीधा सवाल, मोदी जी, हिंदू बेटियों को कब न्याय मिलेगा? कब आप न्याय करेंगे हिंदू बेटियों के साथ? यह सवाल सीधा आपके साथ, क्योंकि आज देश का आलम यह है कि देश का मान और शान बढ़ाने वाली ये बेटियां गंगा में अपना मेडल बहाने पर उतर आई हैं। दिल से इतनी दुखी हैं कि वह लिखकर दुनिया को बता रही हैं कि वे मरना चाहती हैं, जीने में कोई अर्थ नजर नहीं आ रहा। और यह सवाल सीधा सीधा आपसे इसलिए क्योंकि आपकी डिक्शनरी के मुताबिक यह सिर्फ भारतीय नागरिक नहीं है। भारतीय जनता पार्टी और तमाम संगठनों की डिक्शनरी के मुताबिक यह सब सिर्फ और सिर्फ हिंदू बेटियों की श्रेणी में आती हैं। सवाल सीधा यह मोदी जी कि ये बेटियां जिन्हें आप अभी तक अपने घर की बेटियां बोलते थे, ये इस वेदना से गुजर रही हैं, तब भी आप चुप क्यों हैं? क्यों नहीं जवाब दे रहे? क्यों नहीं न्याय कर रहे इन बेटियों के साथ? यहां हम बात कर रहे हैं उन महिला पहलवानों की। जी हां, उन महिला पहलवानों की जो लंबे समय से देश की राजधानी में जंतर मंतर पर बैठकर सिर्फ एक मांग उठा रही थी, न्याय की मांग उठा रही थी, कह रही थी कि भारतीय जनता पार्टी का जो सांसद है बृजभूषण शरण सिंह, उसने जो यौन शोषण किया है, जिसके खिलाफ उन्होंने गवाही दी, उसे गिरफ्तार किया जाए। और आप देखिए, यह जो पूरा का पूरा सिलसिला है, ये जो दो तस्वीरें आपको दिखाई दे रही हैं, यह बता रही हैं कि मोदी जी इस देश को, देश की हिंदू बेटियों के साथ क्या व्यवहार करना चाहते हैं। एक तस्वीर जहां पर यौन शोषण का आरोपी बृजभूषण शरण सिंह नई संसद में बुलाया जाता है, फोटो खिंचवाता है, और वहीं दूसरी तरफ यह महिलाएं सड़क पर घसीटी जाती हैं। और यहां तक आलम है कि यह आरोपी पब्लिक डोमेन में सार्वजनिक तौर पर कह रहा है कि देश के कानून, पॉस्को जैसे संवेदनशील कानून, यानी जो नाबालिग लोगों के साथ, नाबालिग बच्चे बच्चियों के साथ यौन शोषण से बचाने वाला कानून है, उसमें परिवर्तन होना चाहिए, उसमें चेंज की बात कर रहा है। और आप देखिए दूसरी तस्वीर जहां ये खुलेआम घूम रहा है। और देखिए इस तस्वीर ने किस हद तक परेशान किया इन बेटियों को।
जो पत्र लिखा है वह ध्यान से देखिए। क्या महिला पहलवानों ने अपने साथ हुए यौन उत्पीड़न के लिए न्याय मांगकर कोई अपराध किया है? पुलिस और तंत्र हमारे साथ अपराधियों जैसा व्यवहार कर रही हैं। जब उत्पीड़क खुली सभाओं में हमारे ऊपर फप्तियां कस रहा है, टीवी पर महिला पहलवानों को असहज कर देने वाली अपनी घटनाओं को कबूल करके उनको ठहाकों में तब्दील कर दे रहा है। ध्यान से सुनिए, ये तमाम महिला पत्रकारों और टीवी के एंकरों के बारे में कमेंट है। किस तरह से उन्होंने अपमान किया इन भारत की बेटियों का इस तरह के टीवी डिबेट्स में। और आप देखिए इसके आगे वो लिखती हैं कि यहां तक कि पॉस्को एक्ट को बदलवाने की बात सरेआम कह रहा है। हम महिला पहलवान अंदर से ऐसा महसूस कर रहे हैं, इस देश में हमारे लिए कुछ बचा नहीं है। इन मेडलों को हम गंगा में बहाने जा रहे हैं क्योंकि वह गंगा माँ है। जितना पवित्र हम गंगा को मानते हैं, उतनी ही पवित्रता से हमने मेहनत करके इन मेडलों को हासिल किया था। और आखिर में वे कहती हैं, मेडल हमारी जान है, हमारी आत्मा है। इनके गंगा में बह जाने के बाद हमारे जीने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, इसलिए हम इंडिया गेट पर आमरण अनशन में बैठ जाएंगे। इंडिया गेट पर हमारे उन शहीदों की जगह है जिन्होंने देश के लिए देह त्याग दी थी। हम उनके जितने पवित्र तो नहीं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलते वक्त हमारी भावना उन सैनिकों जैसी थी। अब आप देखिए, यह स्थिति है मोदी जी आपके राज में इन बेटियों की। और मैं जानबूझकर बार बार इन्हें हिंदू बेटी कह रही हूं। मैं यह टर्म कभी इस्तेमाल नहीं करती, लेकिन यह टर्म जानबूझकर इस्तेमाल कर रही हूं। हिंदू महिलाएं, हिंदू बेटियां किस तरह से भारतीय जनता पार्टी, बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद और अनगिनत संगठन पूरे देश में हिंदू बेटियों को न्याय, हिंदू बेटियों को सम्मान, हिंदू बेटियों की आबरू के बारे में लगातार दावे और प्रचार करते रहते हैं। अभी देश की राजधानी दिल्ली में जब एक वाकया होता है जिसमें एक मुसलमान एक हिंदू बेटी को मारता है, एक अपराध की घटना होती है, उस पर लगातार मुसलमानों के खिलाफ जहर उगला जाता है। और आप देखिए, ये जो जहर उगला जाता है इसमें अनगिनत भारतीय जनता पार्टी के नेता भी शामिल हैं। एक बहुत सीधा सा सवाल जो आज देश की हिंदू बेटियां आपसे पूछना चाहती हैं, मोदी जी, क्या हिंदू बेटियों को तभी न्याय मिल सकता है जब हमारे ऊपर जो अत्याचार हो उसे करने वाला दूसरे धर्म, या यूं कहूं, साफ कहूं, अगर वह मुसलमान हो, अत्याचारी मुसलमान होगा, तभी क्या टीवी से लेकर संसद में हर जगह डिस्कशन होगा, न्याय के लिए बात होगी?
और अगर इन हिंदू बेटियों पर यौन शोषण, बलात्कार और हत्या करने वाला शख्स हिंदू होगा, आपकी पार्टी से जुड़ा होगा, तो क्या जिस तरह का नजारा आप दिखा रहे हैं कि हिंदू मर्द को बचाने के लिए आपकी सरकार देश के तमाम कानूनों की धज्जियां उड़ा देगी। और इसमें यह तस्वीर जो नई संसद की तस्वीर है, मैं बाकी तमाम तस्वीरों की जिक्र नहीं कर रही यहां पर, सिर्फ एक तस्वीर जिसमें यौन शोषण पर का जो आरोप लगा है बृजभूषण शरण सिंह पर, वह चमकदार सफेद कुर्ते में खड़ा हुआ है। यह तस्वीर हर जगह जा रही है। ये जो नजारा है, ये जो तस्वीर है नई संसद की, यह बता रही है कि आपकी नई संसद में हिंदू बेटियों की रक्षा के लिए और तमाम भारतीय महिलाओं की रक्षा के लिए कहीं से भी कोई प्रतिबद्धता नहीं है। आप उनकी गौरव की रक्षा करना तो दूर, आप बलात्कारी और यौन शोषण करने वालों के पक्ष में खड़े दिखाई दे रहे हैं। लव जिहाद के नाम पर तो आप तमाम हिंदू मर्दों का खून खौलाते रहते हैं, लेकिन जब आरोपी होता है हिंदू, और खास तौर से अगर उसका ताल्लुक कहीं से भी भारतीय जनता पार्टी से है, तब तस्वीर बिल्कुल बदल जाती है। इसी क्रम में इस शख्स का यह ट्वीट देखिए। 28 मई को यह आईपीएस अधिकारी एनसी अस्थाना पहलवानों पर पुलिस की कार्रवाई को सही ठहराते हुए कहता है कि अगर जरूरत पड़ी तो गोली भी मारी जाएगी। आप देखिए कि जब दिल्ली पुलिस इन पहलवानों को हिरासत में ले रही थी, उस समय पहलवान बजरंग पुनिया ने कहा कि दिल्ली पुलिस को चुनौती दी कि इतना आप जुल्म हम पे कर रहे हो, इससे बेहतर है हमें गोली मार दो। इसमें वह शख्स लिखता है इसी के जवाब में कि जरूरत हुई तो गोली भी मारेंगे, मगर तुम्हारे कहने से नहीं, अभी तो सिर्फ कचरे के बोरे की तरह घसीट कर तुम्हें फेंका जा रहा है। दफा 129 में पुलिस को गोली मारने का अधिकार है, उचित परिस्थितियों में वो हसरत भी पूरी हो जाएगी, मगर वह जानने के लिए पढ़ा लिखा होना आवश्यक है। फिर मिलेंगे पोस्टमार्टम टेबल पर। सीधे सीधे हिंसा की धमकी है। कोई कार्रवाई दिल्ली पुलिस इस शख्स पर करने की हिम्मत नहीं जुटा पाती है और उसके बाद यह ट्वीट डिलीट करता है। लेकिन सवाल सिर्फ इस शख्स का नहीं है। आप देखिए, यह लोग अयोध्या के पुजारी हैं। ये खुलेआम आते हैं यौन शोषण के आरोपी बृजभूषण शरण सिंह के समर्थन में। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है मोदी जी, इससे पहले भी हमने देखा है कि आपकी सरकार, जी हां, आपकी सरकार जो हरियाणा में है, वह चुनाव जीतने के लिए किस तरह से बलात्कार और हत्या में सजा काट रहे डेरा सच्चा के प्रमुख को छोड़ती है, वह खुलेआम घूमता है, आपके तमाम नेता उसकी चरण वंदना करते हैं और उसके बाद जो नजारा है वो हमारे सामने है। और दूर क्यों जाइए, हाथरस की बेटी, यही उत्तर प्रदेश, वही उत्तर प्रदेश जहां कुलदीप सेंगर एक हिंदू लड़की के साथ यौन शोषण करता है और पूरे परिवार के खात्मा कर देता है, उसे भी बचाने की कोशिश किस तरह से की गई, यह पूरी देश और दुनिया ने देखा। सवाल यह है मोदी जी कि जब इस तरह की घटना आती है तब आप मौन व्रत धारण क्यों कर लेते हैं? और देखिए यह नया चेहरा, इसका ताल्लुक भी भारतीय जनता पार्टी से उतना ही है जितना इससे पहले के आरोपियों का रहा है। इस शख्स का नाम है राजवर्धन सिंह परमार। महाराणा प्रताप सेना का यह स्वघोषित अध्यक्ष है। और इसकी तस्वीरें देखिए, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ, उत्तर प्रदेश के डिप्टी मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य के साथ और आतंकवाद का आरोप झेल रही सांसद प्रज्ञा सिंह के साथ। यह शख्स देश की राजधानी दिल्ली में उत्तर प्रदेश भवन में एक महिला, जिसे आप लोग मोदी जी हिंदू महिला कहेंगे, उसके साथ यौन शोषण करता है। वह महिला हिम्मत जुटाकर जाती है और शिकायत दर्ज कराती है। सवाल यहां बहुत सीधा सा है मोदी जी कि ये जो तस्वीरें हैं, यह तस्वीरें बता रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी में इस तरह के आरोपियों को किस तरह की छूट मिली हुई है। एक सीधा सा सवाल मोदी जी से, मोदी जी आखिर आप क्यों इन महिला पहलवानों को इस तरह से न्याय से वंचित करना चाहते हैं? क्या आपको लगता है कि जो नई संसद में आपने नया विधान रचने की कोशिश की है, जहां आप एक राजा की तरह देश और दुनिया के सामने आए हैं, जहां राजा जब चाहता है तब न्याय होता है, उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं, कोई जवाबदेही नहीं, और शायद उससे भी बड़ी बात यह जो लगातार आपके भक्तजन इन महिला पहलवानों के बारे में बोल रहे हैं, अब शब्द खुलेआम कह रहे हैं कि वे राजनीति कर रही हैं, कह रहे हैं कि इन्हें पहलवानी नहीं करनी है। मेरा आपसे सीधा सवाल है मोदी जी, कि ये औरतें देश के कानून के तहत न्याय की मांग कर रही हैं और इन्होंने कम से कम जिस तरह से लड़ाई की जंतर मंतर पे, ये जो तमाम तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर हैं, ये इस बात की गवाह हैं कि देश की बेटियां सिर्फ मेडल के लिए ही नहीं, देश की बेटियां सड़कों पर भी उसी तरह से पहलवानी करते हुए लड़ती हैं अन्याय के खिलाफ, जिस तरह से वह अंतर्राष्ट्रीय मंच से ओलंपिक का मेडल जीत के लाती हैं। और शायद इन महिलाओं को इसलिए सलाम करना जरूरी है क्योंकि इन्होंने यह दिखाया कि भारत में लोकतंत्र की लड़ाई, उसको बचाने की लड़ाई इसी तरह से लड़ी जा सकती है, सीधे सीधे मुकाबला करके। और शायद यही वजह है कि आप डर के इन महिलाओं को न्याय नहीं दे रहे और सीधे सीधे संरक्षण दे रहे हैं एक ऐसे शख्स को जो देश के कानून को खुलेआम चुनौती दे रहा है। और देखिए यह तस्वीर भी देश की राजधानी दिल्ली की है, उसी जंतर मंतर की है। और यहां पर जिस तरह से ये महिलाएं और पुरुष आए, इन्होंने सिर्फ एक मांग रखी देश की संसद और देश के प्रधानमंत्री के सामने कि मणिपुर को जिस तरह से जलाया जा रहा है, 3 मई से लगातार मणिपुर जल रहा है, सुलग रहा है, सैकड़ों जानें जा चुकी हैं, अनगिनत चर्च जलाए गए हैं, ध्वस्त किए गए हैं, पूरी तरह से वहां पर कानून का राज नदारत है। ये औरतें, यह पुरुष जो भारतीय नागरिक हैं, वे मांग कर रहे हैं कि यहां के मुख्यमंत्री को तुरंत हटाया जाए। और उनकी मांग में इसलिए भी दम है क्योंकि हम देख रहे हैं कि मणिपुर में, जी हां वही मणिपुर जिसे लेकर दावा था कि यहां डबल इंजन की सरकार है, अभी पिछले साल ही यहां चुनाव हुआ और दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, बीरेंद्र सिंह यहां के मुख्यमंत्री हैं। और देखिए उनका यह बयान, वह बयान देते हैं कि जब भीषण हिंसा फैली हुई है, वह सामने आकर कहते हैं कि 40 मिलिटेंट, जी हां 40 उग्रवादी कुकी मिलिटेंट मार दिए गए। हैरानी और दुख की बात है कि पूरे देश में कहीं पर भी एक दिन में इतने बड़े पैमाने पर मिलिटेंट को मारा जाना और उसके बारे में कोई भी डिटेल ना देना बता रहा है कि मणिपुर जो जल रहा है, जिस तरह से वहां पे जो हंगामा मचा, जिस तरह से आग लगी हुई है, देश के गृह मंत्री अमित शाह के जाने के बाद भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ा संकट है जिसकी अनदेखी केंद्र सरकार पूरी तरह से कर रही है। आज अपने इस कार्यक्रम में हमने आपको दिखाया भारतीय लोकतंत्र की अनगिनत तस्वीरों को, और अंत भी तस्वीरों के साथ। देखिए किस तरह का विकास है, गुजरात मॉडल की जिंदा तस्वीर, जिंदा वीडियो है नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो गुजरात में है, जिसे लेकर अनगिनत दावे हुए थे। वह स्टेडियम, उसमें जो गंगा बह रही है, जो बारिश में नहाया हुआ ये स्टेडियम है, यह बता रहा है कि देश के गृह मंत्री ने इसके बारे में जो दावे किए थे, दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है ये, वहां पर जो पानी भरा, जो गंगा बही, वह बता रही है कि विकास कितना जबरदस्त चल रहा है। और यह दूसरी तस्वीर है, इस तस्वीर को ध्यान से देखिए, महाकाल का प्रकोप दिखाई दे रहा है इसमें। इसका लोकार्पण 7 महीने पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। महाकाल लोक कॉरिडोर करीब 900 करोड़ की परियोजना है ये, और इसने पहली ही आंधी में तमाम जो मूर्तियां हैं वह किस तरह से गिर गईं, ध्वस्त हो गईं, और इनके बारे में जो खबरें हैं वह बता रही हैं कि भीषण पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ। सवाल बहुत सीधा है मोदी जी कि एक तरफ लोकतंत्र, भारतीय महिलाएं, आपके हिसाब से हिंदू महिलाएं न्याय मांग रही हैं, और दूसरी तरफ भ्रष्टाचार की गंगा बह रही है। शुक्रिया।